कल्याण सिंह और मुलायम सिंह जी का दौर था उत्तर प्रदेश में। दो ही शीर्षस्थ नेता थे, एक साइड में एक विंग के नेता थे कल्याण सिंह और दूसरे विंग के नेता थे मुलायम सिंह यादव। मुलायम सिंह जी ने एक बार मैं मिलने गया तो उन्होंने हमसे इसे भाजपा और उनकी चर्चा चलने लगी, सपा की, फिर कल्याण सिंह जी और मुलायम सिंह जी के व्यक्तित्व की चर्चा मैंने की। तो उन्होंने एक सवाल मेरे सामने रखा उदयवीर भाई। उन्होंने कहा, अग्निहोत्री जी अच्छा ये बताओ, भाजपा के पोस्टर में चार पांच फोटो लगते हैं, वाजपेयी जी का, आडवाणी जी का, मुरली मनोहर जोशी का और कल्याण सिंह का, और कहीं कहीं कलराज मिश्रा का भी लग जाता है, राजनाथ जी का लग जाता है। बोले तब जीतते हैं उम्मीदवार। अब बोले हमारे पोस्टर में अकेले हमारा फोटो लगता है, तो किसके चेहरे पर वोट है बताओ? ठीक ना? ये उस व्यक्ति का मूल्य आकलन है उत्तर प्रदेश और भारत की राजनीति में जिसने 50-60 साल सक्रिय राजनीति की इस जमीन पर, ठीक है ना? इसलिए चेहरे का महत्व हमको भी मालूम है और जो राजनीति करते हैं उनको बहुत अच्छे से मालूम है। बसपा का को किसी एक आदमी से पूछ लो कि MAYAWATI जी के चेहरे का कोई विकल्प है? नहीं बोल, नहीं बोल ही नहीं सकते। AKHILESH YADAV के चेहरे का कोई विकल्प है क्या सपा में? नहीं बोल सकते। परिस्थितियां विकल्प बना दे भविष्य में, वो उस पर बहस नहीं कर रहा। क्या प्रिय कांग्रेस में कोई ऐसा चेहरा है जो प्रियंका और राहुल गांधी और सोनिया गांधी को रिप्लेस कर दे? होता तो अब तक कब का रिप्लेस नहीं हो गया होता। इसलिए चेहरे का महत्व है। और जब जो लोग अपने अपने चेहरों के जिंदाबाद के नारे लगा के राजनीति में आगे बढ़े, वो आके अचानक बोलने लगे कि नहीं चेहरा का कोई महत्व नहीं, तो मुझे हैरानी होती है। लोकतंत्र में मुद्दे और व्यक्तित्व दोनों कसौटी पर होते हैं जनता की।